मूर्तिकार की कहानी। एक दिन की बात है, एक मूर्तिकार पत्थर से एक मूर्ति बना रहा था। वो पत्थर को लगातार हथौड़े से मार रहा था। तभी अचानक उस पत्थर से आवाज आई कि मुझे मत मारो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। ये सुनकर मूर्तिकार बहुत हैरान हो गया। उसने उस पत्थर को वहीं छोड़ दिया, किसी दूसरे पत्थर पे काम करने लगा। लेकिन इस बार उसने उस दूसरे पत्थर से पूछा कि वो उस पर अपना काम कर सकता है या नहीं। तो पत्थर ने हां में जवाब दिया और कहा कि मैं तुम्हारे हथौड़े की मार सह लूंगा। मूर्तिकार ने अपना मूर्ति बनाने के काम शुरू किया। उसने उस पत्थर को अपने हथौड़े से तोड़कर भगवान की एक सुंदर मूर्ति बनाई। फिर उसने उस पर रंग किया और उस मूर्ति को सजाया। उस मूर्ति का काम पूरा हो जाने पर उसने उस मूर्ति को गांव के मंदिर में रख दिया। लेकिन साथ में ही लोगों ने उस मूर्ति के नीचे नारियल तोड़ने के लिए एक पत्थर रख दिया और ये वही पत्थर था जिसने मूर्तिकार को उस पर काम करने से मना किया था। अब रोज हजारों लोग उस पत्थर पर नारियल तोड़ने लगे, जबकि वो दूसरे पत्थर की पूजा करने लगे और उसके आगे माथा टेकने लगे। सिख। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है, जिस तरह सोने को आग में तपाकर ही उसे गहने बनते हैं और उनको एक नया रूप मिलता है, इसी तरह अगर हम शुरुआत में मेहनत नहीं करेंगे और मुश्किलों से डरते रहेंगे तो हम कभी कामयाब नहीं हो पाएंगे। दोस्तों, ये Video कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।
अगर आपको मेरी Video अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली Video में।